नमस्कार कैसे हैं नमस्कार मैं हूँ राकेश आप लोगे सामने स्वागत करता हूँ के विस प्याटे का 17 लेक्षर आप लोगे सामने है दिन नमबर इसमें मैंने सीधी सीधी रेंडम कोशन डालें तरीके से यह जरूरी है कि 2021 में हमारी लेटेस सेट आने वाले थे लेकिन कोविड की वज़े से अभी तक सेंसे वह हुई नहीं है जो डिटेल से उसके उपर तो हमको अटलीस्ट यह प्रिपेर करके रखना पड़ेगा इसमें दो चीज़े इतिहासिक पॉर्शन के हैं वह तो सेम रहेंगी बस डेटा जो 2021 का या जब भी आएगा तो वह अपडेट होगा और आपकी परिक्षा जब होगी उससे पहले हमें है तो कुछ होना नहीं है तो इसकी उससे पहले आपको 2011 वाला डेटा ही याद रखना होगा मोस्ट प्रबबली यह टॉपिक है यह सस्टेल करेगा इसको कह सकते हैं या पॉपलीशन ग्रोफ इन इंडिया इसका डवलब्मेंट क्या है इसके उपर तो इस समूल टॉपिक को परिक्षा में यहां से नमबर नहीं घटने चाहिए यहां से हम पूरे में से पूरे नमबर डिजर्ब करते हैं हम लोग कई सालों से सेंसे को पढ़ रहे हैं और अब गलती होंगे तो वह हमारा दोश होगा चलिए चीज़ों को फटाफ़ शुरू करते हैं देखो कि इतने क आपको पहला कोशन जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है जिसको लोग बोलते हैं जो हर दस वर्ष भारत में होती है पंद्रह बार हो चुकी है 211 में जो सेंसे हुआ था ठीक है आजादी के बाद अब तक साथ बार सेंसे हो चुकी है यह कुछ फैक्ट्वल चीज़े है जो सें इसमें 246 में क्लिरली मेंशन है सेंसे के बारे में तो यह क्लियर हो गया रेश्ट्रार जनल अफ इंडिया होते हैं जिन्सकी नेत्रत में यह सेंसे होती है और 2021 में लेटिस जमाज ज़्यंद गरना थी सेंसे था दोजार 21 में सोलहमा वो ड्यू था लेकिन वो कोवीड की होगह मां आके पहली सेंसेंस का इतिहास से जुड़ा। एक कोशन है सेंसेंस के उपर अगर देखा जाये तो 1872 में पहली बार कोशिश के गई धी 1872 में, Lord Mayor के काल में, ठीक, ओफीशियल जो सेंसेज हुई है भारत की, ओफीशियल, 1881 में हुई है, रिपन के काल में, Lord Rippon के पीरियड में, Lord Rippon के पीरियड में, 1881 में पहली सेंसेज, वैसे ट्रायल के लिए 1872 हुआ था, 72 में होगा था इसको ध्यान देना है अप लोग को यहां से यह कोशन फेक्ट्ट्वल है याद रखना जो ज़रूरी है लॉड रिपन को हम लोग ऐसे भी जानते हैं इस थानी सो सासंग का भारत में पैरोकार माने जाते हैं वो देखिए जो ग्रोथ होती है या जो जनसंक्या विर्धी होती उसके दो बड़े कारण होती है तो प्रजनंदर फर्टिलेटी रेशो जादा होना और लाइफ एक्सपेक्टेंसी भी जादा होना अगर दोनों चीजे होती है तो हमारी चीजे तेजी से आगे के और बढ़ती है और जो चाइल्ड मॉटालेटी है वो घट जाना वादब कि शिशू मृत्यू दर घट जाए कुल प्रजनंदर बढ़ जाए और लाइफ एक्सपेक्टेंसी भी बढ़ जाए तो वहां ग्रो जादा दिखती है उस समय में अकाल से बिमारियों से बहुत मौते हुई थी स्पैनिश फ्लू का पीरिड था आपको याद होगा वह बहुत मौते हुई थी और जिस वज़े से 1911 से लेके 1921 का जो पीरिड था उसमें नेगेटिव ग्रोथ हुई थी हमारी और 1921 का जो साल था उसको ग्रेट डिवाइड येर के नाम से जाना जाता है इससे पहले की जन कोशन आता है मुझे बताईएगा इसमें मैंने वो कोशन लेने कोशिश की है जो थोड़ा सा आपको हिलाने कोशिश करें और आपको टॉपिक को मजबूत करने कोशिश करें बार बार बोल रहा हूं कि कॉपी बना लीजेगा फायदा तभी होगा नहीं तो चीज आएंगी वते ही जाएंगी और तीजए निकल के जाएंगे 17 लेक्चर है इन न को सजो टे रहिएगा जब एक्जाम होगा कभी भीए उंत्यक्स क पूछल arbitr God ear की मट्रीमियटे50 вся liar की सेंसे में नेक्स τουचार का सबसे आबादी यृयरा दैस्ट कॉनसा है महरास्ट में है थाने डिस्टिक है जाए ही तो 101 का data कि कर रहे है थाने दिस्टिक जो सबसे ज्यदगा जन्संख्या वाला ठेक सबसे कमावादी वाला डिस्टिक और याद रख लिए अरुनाचल प्रदेश में एक डिस्टिक है दिबांग कि दिबांग वही जगह है जहां से रम पुत्रा नदी इन बिल्ट होती है अंदर अपनी भारत में दिबांग घाटी यह सबसे लीस्ट पॉपुलेशन वाला इलाका था भारत का नेगेटिव इन स्टेट पॉपुलेशन ग्रोथ है भारत कि नाकरात्म ग्रोथ ही जन संक्या घटी थी बुचरगारं में भी कौन सा ऐसा राज था यह वो राज है जिसकी ओफिशल लेंगज युहां के इंग्लिश है नाम है नागा लेंड नाम है नागा लेंड के वी एस बीओ की क्लासिस लगातार चल रही है चाहिए तरह जूड सकते हैं कोई समझ्या हो आप उसके बात कर सकते हैं टेलिग्राम चैन सबसे जदा चैन संख्या उत्तर प्रदेश उसके बाद महरास्ट उसके बाद बिहार उसके बाद बंगाल इनको ध्यान रखेगा उत्तर प्रदेश सबसे जदा जंसंख्या वाला राज उस समय ही लगबग 19-20 करोर के आसपास की आबादी थी 1234 ranking याद रखिएगा नेक्स् प्रदेश नेक्स्ट लैंड और पॉपुलेशन रेशो भारत का भारत के पास देखो बहुत समस्या क्या है भारत के पास दुनिया किसी धाई फीजदी के आसपास जमीन है 2.4 परसन के आसपास और पॉपुलेशन लगवग लगवग 17-18 फीजदी पूरी दुनिया के जी अंधन ध्य देना होगा तो ये दियान तक हमारे पास लैंड कितना परसेंट यह सब्सकी है आसपास है यह से 40.7 फॉपुलेशन्यखक ऑफास लकoph Jupiter क्या अवैं chem देना है नेक्सथ संका कि अमिझ है शेक्राइन धान इस साल जरूर और बढ़ेगा इंच 14 सबसे ज्यादा इनकी संख्या कहां पे हैं बिहार में सबसे कम इनकी संख्या कहां है रुनाचल में एक और बात सबसे ज्यादा है सरवाधी कब तक की क्योंकि जनसंख्या इंक्रीज हो रही है डेकेडल ग्रोथ 2021 से लेकर 2011 के भारत में ग्रोथ कितनी हुई है 17.7 और यह पुरानों के मुकाबले में सबसे कम है बता दूँ हमारी जो ग्रोथ रेट है वो डिक्रीज हुआ है रिजन क्या है जो हमारा इक तो फर्टिलीटी रेशियो भी थोड़ा डिक्रीज हुआ है ना लोग अवेर हुए ह उसके बाद हमारी लाइफ एक्सपेक्टेंसी भी इंकिरीज अच्छे से हुई है तो 17.7 पिछली बार के मुकाबले कम है यह ठिक है नेक्स्ट मैक्सिमम एंड मिनमम पॉपुलेशन देंसिटी वाले स्टेट बताया तो था बिहार मैक्सिमम है और अरुनाचल मिनिमम वाला किन रूamour है टो अरुनाचल प्रिशन में सट्र है रोटकिस्स दोग हिसाईosure क्रिस्ट कैसा अलगा मुझे बताई है कहां मेख शूर इस चैनल कर पहली बार आई तो सब्सक्राइब कर लीज But you are teacher. पैट के लिए एम कृती यूपी ट्रीपीलसी के नाम से चैनलर इसको जोइंग कर सकते हैं इसकी जो पीडियेफ है आपको टेलिग्राम ग्रॉप में मिल जाएगी और के वियो की क्लासेज अगर आपको जुड़ना चाहते हैं तो भी आप मिल सकते हैं बात कर सकते हैं कोई समस